पेज वायू गूमती हुई भूमी फैलती हुई आग कभी भी एक ही इस्थान पर नहीं रुखता है वैसा ही है ये शिवम सदा यात्रा करने वाला काल भैरव मुंबई में सीरिल ब्लास्ट कराने वाले मास्टर माइन अमंदुला खान को सन 1985 में अरेस्ट किया गया था उसके चन दिनों बाद ही उसके संगठन के लोगों ने केंद्रिय सचीव की लड़की का अपहरण करके इस आतंकवादी की रिहाई की मांग रखी थी इनके आगे सरकार को दी जुकना पड़ा था रिहा होते ही पाकिस्तान जाकर कोरियन माफिया के साथ मिलकर हिंदुस्तान में ड्रग का कारोबार शुरू कर दिया भारतिये मूल के एलेक्स नान के एक डौन के साथ सोने के धंदे के सिलसिले में जब उसने एक मीटिंग सेट की उसी वक्त इंटरपॉल ने अटाइक किया जिसमें अलेक्स जेंडर भाग निकला और ये पकड़ा गया मिस्टर अमंदुला खान आपके उपर जो इलजाम लगे हैं उसके लिए आपको जमानत नहीं मिल सकती इसके बावजूद आप रहा होने के लिए सरकार पे प्रेशर बना रहे हैं इस बारे में आप कुछ कहिए प्रेशर बनाने की मुझे जरुवत पड़े इतना कमजोर नहीं हूँ और ना ही खुद को छोड़ने के लिए मैं किसी के सामने गिड़ गिड़ाया हूँ उन्हें खुद छोड़ना पड़ा है मुझे वांटेड लिस्ट में शामिल करने वालों से लेकर अरिस्ट करने वालों तक सभी को अभी से ठंडा वुखार आना शुरू हो गया है जैसे मैं चाहता हूँ उसी तरह चलेंगे तो यहां सुख शान्ती के साथ रह सकते हैं यह वो अच्छी तरह से चानते है इतनी सिक्यूरिटी यहां पर लगा रखी है इसलिए नहीं कि मैं यहां से भाग जाऊंगा बलकि इसलिए कि भूल चूक से भी मुझे कोई तकलीफ ना हो जाए अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर खून की होली खेली जाएगी तो ने डबल गेम खेल कर चंद प्यादों को क्या मार दिया यह मस समझना की गेम इस ओवर वो बाहर जरूर आएगा दे रील गेम बिगिन्स नाव बेबी उसको बाहर लाने का काम मैंने ही किया है नाव हीस नो मोर खान गया कबरस्तान तो एक लड़की है इसलिए छोड़ रहा हूं तुझे जी ले अपनी जमीए अरे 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 तुम लोग अपने माथे से विबूति चंदन सब पहुंच लेकिन क्यूं वह पक्का नास्ति की अउलाद है माथे पर विबूति या ठीका देख लेगा तो चमड़े के साथ खरोच कर निकाल लेगा आईसा क्या है हम प्रम्भास में मेरे लिए मैं खुद भगवान हूँ मुझे इस तरह से घूर क्या रहा है बैठ जा तुम जोर जबरदस्ती करके जिस जमीन पर कब्जा करना चाहते हो वो कोई बेनामी जमीन नहीं है वो प्रॉपर्टी मंदिर के नाम है बिलकुल नहीं उस जमाने में उस वक्त के महराजा ने मेरी परदादी को तौफे में ल अगर तुझे यहां से जिन्दा खर लोटना है तो उसका एक ही रास्ता है सीधे से वो जमीन मेरे हवाले करते वरना अभी कटा अभी मैंने इस पर साइन कर दिया अब मुझे जाने तो इसकी लास लेजा कर एक गड़े में डाल दो और वहाँ एक नारियल का पेड़ लगा दो भूतना जी आपका नाम बिल्कुल सही है माव अपने सोच समझ कर रखा है भाई जब आप उसके सर पर नारियल फोड रहे थे तो हमारा दिल तक दक दक कर रहा था भाई आप इस तरह कितने नारियल फोड़ चुके हैं कितने सर फोड़े उसका हिसाब नहीं है तो नारियल का हिसाब कैसे रखूंगा लेकिन एक बात जरूर याद रखना आली में जितने सर फूटेंगे उनमें तुम तीनों के सर शामिल होगे मेरी चालीस इकड़ की जमीन में जो गौश आला है कहा था उसे खाली करवाओ वो काम छोड़कर तुम सब अपनी जेब भरने में लगे हुए हो अरे यह आप क्या कह रहे हैं हमारी इतनी जुरत बाई कुछ दिन और इंतजार कर लो मंदिर की सारी जमीन जैदात को अपने ह दिरूत नहीं है तारी जिम्मेदारी हम तीनों पर छोड़कर आप बेफिकर होकर निश्चिंद हो जाईए हैं हम लोग सब सभाल लेंगे हैं है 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 कि गुरुजी आपका संगीत सुनकर तो तालाब की मचलियां भी उपर आकर अपना अन्मृत्ति दिखा रही है सभी बिखिल ज्ञादी में वो आपसे संगीत संभीलन करवाना चाहता है कर देंगी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आपने इससे पहले एक शादी में गाना घाया था ना ना शोक संगीत यहां कौन किसका है बेरहम दुनिया है इमोशनल गाने मत गाना वहाँ पर उससे तुझे क् नहीं आपके पेट में हैं भूल गया आप उस मंदिर के जमीन और हमारे भूतनात के जमीन के बीच में गौशाला एक बॉंडरी के तरह थी बिल्कुल पिल्टी सीधी तरकीबे आजमा के सारे जानवर को कसाई खाना भिजवा दिया जब देने वाले का रख्त भाने वाले पापियाँ जैसा भीच भूएगा वैसा ही फल पाएगा याद रखना दूद्देने वाली का रक्त भाने वाले पापियाँ तुम्हारा सत्यानाश हो, सणीगली चीजों को खाकर पचाने वाले गिद्ध अत्रम, घोर संकट आने वाला है, तुमने जो जाल विछाया है, उसमें तुम लोग ही फसोगे, जोग एक धुल्म केतु, तुम्हारे विनाश के लिए अब आज चुका है, क्या है बे, बीच सडक पर भाई खड़ी कर रखी है, उड़ा कर निकल जाओं क्या, जो क्या है रहे सर, आप जो जानवर ले जा रहे है न, उनमें मेरा भी एक बचला है, छोटा सा, अगर आप उसे मुझे दे दे तो, उसे तुझे दे दू, रोकडा, रोकडा देकर हरिदा म मेरी बात को समझे सर, सरा, बात को चीऊ है कि अगर आपने उसे गंजा भी कर दिया, तो भी आपके सर जितने बाल भी नहीं मिलेंगे आपको, सर, सच करहाँ, प्लीज सर, वो बच रहा है, सर, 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 please मरी बात रहो, चूट, सर, चूट, क्या कर रहे, फ्लीज सर, प्लीज स झौणस और फटम योप in the कि ऐने एक को का तो तुमने सब को उतार दिए हमने नहीं सब को अभी इन देरा में बात कर ला हम झाहिक है ठीक है इसकी बोली त्वजय समझ में आती क्यों नहीं समझ में आधी घी है कि मासे ही जाए हुआ है ॅभी चल रास्तानाप कभाई क्या है लगता है तुम भी अपनी माहें बिशण कर लावारिस नहीं हूं तो ये भी लावारिस नहीं बना चाह機ूप हो पाथ Ukraine दोलो मतऊच के लिए पोलो आ के लिए प्रप novaca tre दीदी को, दादी को, नाना को, नानी को, काका को, काकी को, बुआ को, फुपा को, सब को ये अपने साथ ले जाना चाहती है। कन्फूजन ये है कि तुम इन सब को मुझे लटाओगे या फिर नहीं। पहरे हिरो आपने को धंकी दे रहा है अब तो आपने तेरे को ही कसाई खाना ले जाएगा समझा हाथ अटा बे नहीं अटाया तो है भाई क्यों बुला रहा है वो मरकर जैनुम पहुंच गया है क्यों भी जाएगा क्या उसके पास इन्हीं हाथों से इन्हीं हाथों से जानवर को काता है न बूल गया कि उसका दूद्ध तूपीता है और अब उसी को काटने जा रहा है तूँ हां बेरेमे की इंसानियत नहीं यह क्या अगर कल को तूब उड़ा हो जाएगा तो तुझे भी कसाई को बेज दो पेज़को चु जाहिए याद राख जो गाय है ला वो भगवान है और उसे मानने वाले कान खोल कर सुन लो शाम होने से पहले सारी गाएं गुशाला पहुच जानी चाहिए समझे कि नहीं कि दीपक राख से दीख चलू ठी में मलाहर से वर्शा हूठी यह क्या है गुरू जी आपका संगी सुनकर लड़की प्रकट हो गई है यही तस्वर संब्राट का कमाल है गुरू जी नारी कसा ही बर गई है यह क्या कर रही है इपने खुब तुने चेहरे देटाने चंदी क अज तो मैं सबक्त सिखा कर ही रहूंगी आज चल बागो और आज चोड़ूगी नहीं तुट्टे चुट्ट में खर दोंगी एई आज नहीं खेर नहीं एई आज तो शिवम की हत्या निश्चित है क्या हुआ शिवम कोई कुट्टा पीछे बना है क्या कुट्टे को तुम्हें पथर मार के भगा देता तो काली महाचांटी सब्सक्राइब कर दोंगी यह क्या हुआ जो हत्या करने गई थी वह विवाह की बात कर रही है गुरूजी क्या आपका ट्रैक लूज किया था इतनी शॉट्स पैंकर पेड़ के ऊपर चड़ गई थी और मुझे नीचे बठा दिया था आम जो चुराने थे इसे शिर्की सोगंद काश तेरी जगे वहां पर मैं हुता पर चाहें जो भी हो मैं शादी तुछ से करूँगी सर कट जाए या जान चली जाए तुझे मुझे कोई नहीं बचा सकता तो मेरा भली सर कलम करते मैं तुझे शादी नहीं करूँगा बिल्कुल सही का किसी भी किमत पर इसे शादी बच करना अपनी जुबार पर कायब नहीं चाट तेंक्यू आप इसे सबालो क्या पापा आप हमेशा उसी की तरफ दारी करते हैं तेरी किस्मत अच्छी है वो खुद शादी से इंकार कर रहा था आज आया है कल चला जाएगा थे महीने तक नहीं दिखेगा वो कहां क्या करता है किसी को कुछ नहीं पता ये लड़का तेरे लाइक नहीं है एक अच्छे लड़के से तेरी शादी करो मैं उसे भूल जा श्री कुमार कैसे हो टोपी पहनाने का बिजनस कैसे चला है पुरानी बातों को तुमने अब तक अपने पीट में पचाया नहीं ठीक है आर अच्छा बताओ क्या काम है ज्यादा कुछ नहीं बस तुमसे एक छोटी सी हेल्प चाहिए थी ओ मुझसे बोलो कैसे तुमने तो उस लड़की को ना कहके छोड़ दिया है तो मैं सोच रहा था कि ऐसे मौके पर क्यों ना मैं ही ट्राइ कर लूँ अगर तुम कोपरेट करोगे तो सोचा के एंटर दे रगएन के तरह मैं उसकी लाइफ में एंट्री करनूँ अला ठीके ठीके ओके लेकिन एक बात यार रख जानवरों को कसाई खाना भेज रहे थे राम उसके बात क्या हुआ वहां हमारा श्रीवम पहुंच गया और उसने उन सारी जानवरों को बचा लिया धूरों को कि एकंप जब भी आता हूं तुह यह इत बंधी इसे लेजाओ जिदी नहां कर आओ आओ अ मैं तुम्हारे लिए खाना वुश्कि हम मुझे पता है तुम्हारी मоминаं पसंच चीज आये मैं सब वाँ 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 इन हाथों से बनाया हलवा पूरी खाय मुझे अर्सा हो गया मैं पास मिट में आता हूँ ठीक है जा इसे हो भाई हलो हाई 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 पावन हाई हाई चाजू यह लो इसे खोलो जो तुम्हें चाहिए बोले रोलीक है क्या बात है मुझे से पहले ही आपाउच गया बस परसो इसका एक्जाम खत्म हुआ और पापा ने कहा कि उट्सव आ रहा है तो आप लोग आ जाई हम जल्दी आ गए तू लास्ट मंत अमेरिका आने वाला था तो आया था यह नहीं कुछ पता ही नहीं चला आया था लेकिन त तो ठीक हूं लेकिन तू यह बता कि तू सुबह आने वाला था तो इतनी देर क्यों हो गई अब क्या कहूं दद्दू वो जो लड़की है ना वो तो साक्षात काली का उतार है इतना बड़ा कोईता लेकर बिंदास होकर मेरी जान लेना चाहती थी वो अरे बाप यह क्या ब कही है कल उस बात से मुकरमा जाना अरे दद्दू यह तो ऐसे बोल गई जैसे इन्होंने पहले से सब रेकॉर्ड करके रखाओ देखो जो रेकॉर्ड होता है उसे हम डिलीट कर सकते हैं लेकिन अपनी बेटी को तुम्हें नहीं देना है ये बात उसके पितारे मन में ठान है क्यों ऐसा क्यों उनके होने वाले दामाद का गवर्मेंट ऑफिसर होना बहुत जरूरी है ये उसके पिता की शर्त है तुम विदेश आने का खयाल छोड़कर यहीं रहकर कोई अच्छी सी नौकली कर लोगे तो मैं किसी तरह उसके पिता को मना लोगी आपकी बेटी से शादी करने से बैता रहे कि मैं पूरी जिंदी की विदेश घूमता रहा हूं क्यों शिवाम पापा कब आया बेटा अभी अभी आया पापा इस बार दस पंदरा दिन के लिए यहां रुकेगा या फिर से चकर गिनी हो जाएगा मेजर एक्सपोर्ट का काम निटा कराया हूं ठीक है ठीक है इस बार कार्तिकुद्सव के बाद ही तुझे यहां से जाना होगा पापा मम्मी के हाथ का खाना और आपके हाथ का प्रसाद खा करी जाओंगा यह फैसला करका है अच्छी बात है अमारे लिए क्या आदेश है बताते हैं मेडिकल रिपोर् लेकिन अभी एक खास आदमी का ना बाकी है शुक्रिया मेरे दोस्त शुक्रिया लगता है अपनी डेट बॉड़ी पर पूल चड़ाने वाला पहला आदमी मैं ही हूँ जब भी ऑपरेशन कॉम्प्लिकेटड हुए है तुम रिस्क उठाकर मुझे सेफ करते रहे लेकिन अफसोस मैं तुम्हें सेफ नहीं रख पाया इसके लिए दिल से सौरी मेरे दोस्त तुम्हारी मौत के साथ मेरी आइडिन्टिटी भी खत्म ओ, कन्फ्यूजड के हो रही हो स्नेक तुम्हारी मौत हमेशा उससे ही उद्धी थी यह तो बस मेरा एक मौहरा था मेरा दुश्मन एलेक्स मुझे नीचे गिराने के लिए कैसे कैसे प्लैन बना रहा था मुझे पहले से पता है लेकिन उसका फाइनल टागेट क्या है यह जाननी के लिए अपने डुप्लिकेट को उसके साथ मीटिंग के लिए भेज़ा था उसने तो मुझे शम्शान पहुचाने का पूरा बंदोबस्त कर रखा था सत्य आज तुम जिन्दा हो, यही बहुत है कम, ले सेलिबरेट किस खुशी में? जो जेल के अंदर बंद था, उसे बाहर निकाल कर पबलिक के सामने मारा, इस खुशी में सेलिबरेट करें या फिर मेरी आइडेंटिटी हमेशा के लिए खत्म हो गई, इस खुशी में जब तक मैं न चाहूं, मेरे डुपलिकेट के मौट के खबर लीग नहीं होनी चाहिए मेरा दुश्मन मर गया, इस ब्रेकिंग नियूस के साथ, मैं जिन्दा हूँ, यह संसनी खेज खबर एक साथ आएगी अलेक्स को मनुला खान का रिविंज क्या है सिर्फ यही पता है, लेकिन इस खान का रिविंज कैसा होता है, यह अब मैं उसे दिखाऊंगा अलेक्स वेको बेटी, संगीत में सब कुछ भूलाने की शक्ती है, संगीत सीखने से लड़की की इज़त बरती है, रिष्टी की बात करने समय लड़के वाले लड़की को कार ना आता है कि नहीं यह पूछते है, ना बोलने पर ना करती है, संगीत सीख लोगी तो विवा भी हो आपकी तो शाधी लायक जवान पुत्री है और मेरी तक शाधी भी नहीं हुई है वाज पीजी और अब तैक आगे बढ़ानी है वैसे आप यहां कैसे अरे वो तो दिखाई दे रहा है ऐसे शुब काम के लिए शुब मुरत देख कराना चाहिए था ना शुब मुरत देखने का टाइम नहीं था अब आप जल्दी से हमारी बेटी को संगीत सिखा देजिए यह खड़ी रहती है तो बिल्कुल सितार जैसी लगती है ताहन पूरे की तरह ल जी शंकर जी यह सभी लोग मेरी साधना से प्रसंद होकर मुझे इनाम दे चुके हैं तो तुम मेरे पास संगीत सीखने का मन बना चुकी हो ना यह दो गधे पिछले तीन सालों से मुझे संगीत सीख रहे हैं और तीन सुर्ट तक नहीं सीख पाए कुछ सिखाएंगे तब तुम नानिल पानी बेचा करते थे इतनी जल्दी इतनी कामया भी कैसे संगीची साधना करने के लिए मैं हिमालय परवत में जाकर आलाप करते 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 ठक कर मैं वहीं सो गया था वाइट और वाइट ड्रेस में फिर सरस्वती हाथ में वीना लेकर प्रकट हो गई थी उन् तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो तुमसे अच्छी तरह मैं उसे खुश कर दूंगी किसको मेरे शिवम को तुम उस शिवम को खुश कर सकती हो या मैं तुम्हें खुश करके जीता हूँ यह तो वक्त ही बताएगा अब अपनी चाल चल देता हूँ कैसे इंसान हो यार तुम ऐसे गुरा रहे जिसे कोई जानवर गुरा रहा है तो पास आकर घर घर गेंड़े की तरह गुरा रहे हैं यह तीन पेक का आफर है ना पेक का आफर है क्यों बैर बावानी ने अब तक तेरी मांग नहीं बरी क्या वो तो किसी भी दिन भर वालू लेकिन उसके बाप के दुनों पैर मेरी च्छाती पड़े हैं क्यों ऐसा क्या हुआ कल उस लड़की को देखने कोई लड़का और उसके घर वाले आ रहे हैं लेकिन मैं उसमें क्या कर सकता हूं अब तो सब कुछ तुम्हारी हाथ में है न अब तुम कुछ मतलब की बाद करें अब मेरा आइडिया सुन तो मेरी और भावानी की काउं के हर दीवार पर तस्वीर बना दे बस उसे लड़का देखेगा और बुसाओकर भाग जाएगा जा तू यह कर अगरा तस्वीर बनानी ही है तो मेरी और उसकी क्यों न बनाओं तो जाब वो कर ले लड़का आकर देखेगा तो मजाग समझेगा और लड़की को शादी करके ले जाएगा जा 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 तू कर ले नहीं ने गुरू मैं तुमारी ही बनाता हूँ ने गुरू मुझे आशिरा दो ना तेरे एंटिना की कसम शीगरी तेरा विवास संपन होता अपनी बच्ची की तारीफ नहीं कर रहा हूँ वो लाखों में एक है बड़ों के आगे तो सर नहीं उठाती डिगरी पास कर चुकी है बहुत अच्छा गाती है अरे यही तो है उसके गुरू जी चोटी उम्र में बुड़े को उसकी शादी की तैयारी कर दो ये बात आप ह ये उसकी शादी मेरे साथ कर रहा देगा ये सोच कर मन उसका था गुरू जी ऐसा कभी हुआ है कि आपका प्लान कभी काम किया हो आई नमस्ते नमस्ते दोस्तों नमस्ते अंकल जी नमस्ते टोपी जी तुम इकलाते यहां क्यों आए हो मम्मी पापा को नहीं बेज सकते थे क्या बात कर रहे हैं आप मेरे इकलोते एंकल है आपकी एक इकलोती बैटी है इसलिए मैं भी इकलोता ही आगा है ऐसा लग रहा है कि मैंने आपको कहीं देखा है गली-गली में इनके पोस्टर चाने हैं पार्वती बच्ची को लेकर आओ पता नहीं आप कौन सा बुरा काल आने वाला है इनहीं भी मैंने कहीं आपक्षी यह क्या इपना स्धित को सों क्लों थे क्ला स्दोल्टी को बाप मैं कहीं देखा है इसनों आख चकर से करो मिटेजियों मिला ने कि मैं थो लोड़ताओ इंशंत हो के है तो लिडी उख में मेर्विट और ओपतां के यह तुम सब के समने क्या कर रहे हो यह अपना मुझ बंद कर मैं तेरे लिए काउं कर रहा हूं पापा यह हुआ इस गाउं की हर एक दिवार पर इन दोनों की तस्वीरे मैंने देखी है अब सब कुछ खत्म हो गया पापा अरे यह तो क्या कह रहा है उफ जहां उगली गुमा रहे न वैसे हमें भी कुमा रहे है दूद में किसी भी कीमत पर मैं इस बीग्रेड मूवी से शादी नहीं करूंगा चलो बापा एक मिनिट मुझे बीवेड मूवी का है अब ये मैं ब्लॉकबस्टर मूवी हूँ तुम मुझे रिजेक्ट करोगे तुम्हारी हैसियत ही क्या है मैं तुझे रिजेक्ट करती हूँ चल बड़ा रहा हो जी चलिए आहां से अरे एंकल आप बेकार का टेंचिन क्यों ले रहे हैं यह वो पिक्चर है जो डबा है रिलीज नहीं हूँ लेकिन आपकी लड़की का उसका तो सिल्वर जुबली होने वाला है सुपर हिट लड़का मिलेगा उसे हाँ मेरा काम तो हो गया ठीक है हाँ हाँ शियम के आती ही मैं स पर तस्वीर बढाके रिष्टे बिगाडता है रुख जाए गुरू क्यों क्या बात है हाँ तुम्हारा ससुर तो तुम सा अच्छा आटिस्ट है दो नोगालों पर क्या पेंटिंग बनाई है तस्वीर बनाने वाला मैं हूँ और तस्वीर बनवाने वाले तुम हो तो ये बात लड़की के बाप तक कैसे पहुची जरा ये समझाओगे मुझे ताब दिन मेहनत करके तुम्हें बहुत ये बढ़िया तस्वीर बनाई है तुम्हारी ये कला जगत प्रसिद्ध होने वाली है आट बाई श्रीकुमा लिखकर सब दूर आटोग्राफ बना दिया है कैस वो उसने देख ली थे वो किसने बनाई और कौन बनाएगा शिवम ने हाँ उसी ने वो है न मुझे बहुत चाहता है इसलिए ऐसा किया लेकिन वो कभी चाता था नहीं आखिर वो अपने प्यार का इसहार मुझसे कब करेगा पता नहीं लगता है वो आ गया है मैं उसका मू क्योंकि मैं सीरियस हूं मैं तुमसे बात पूछती हूं क्या सच बताओगे मा मैंने अपनी जिद्दीकी में तुमसे कभी जूट बोला है तो फिर ये बता गाउं के दिवारों पर तेरी और भवानी के ऐसे आड़ी तेरी तज़वीरे किसने बनाई बनाई है उस मोटू श पसंद है ये क्या मा पेटा से सवहनी कुछिछ जाते एो तुझे पसंद है या नहीं है मुझे कुछ सुनाई नहीं जोर बोल बावानी मुझे बहुत पसंद है तो फिर गदे उस बच्ची को तू जान बुचक कर क्यूं सताता है देख हूं तुम्हारी कई बातों को सच साबित करते क्या माब चाओ अब मैंने डिसाइड कर लिया है चाहे चू कर लो मैं तुमसे दूर नहीं होने वाली अब कहां जाओगे मेरे शूना मैंने अपनी सेफटी के लिए अपने डुपिकेट को रखा था लेकिन उसने डुपिकेट को मारकर औरीजिनल को ही डमी बना दिया कोई भी सिर्फ मेरे फोन कॉल पर भाई का आदमी आ रहा है यह कहकर सारे काम का छोड़ कर मेरा काम पहले करता था लेकिन आज जब मैं खुद फोन कर रहा हूं कोई फोन उठाने को तैयारी नहीं कि इधर है वो एलेक्स तुम लोग चारों तरफ उसे ढूढ रहा हो लेकिन उसकी खबर ही नहीं देखो मुझे वो चाहिए मुनीर उसे मैं नहीं छोड़ूंगा मुझे वो चाहिए समझे याद रखना वो पाताल में भी तब भी मैं उसे ढूढ निकालूंगा नहीं छोड़ूंगा मैंसे अब तुम्हीं यह गाव चूड़ कर बाहर गये ना तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी जहां भी जाओगे वहीं आ जाओगी मैं कहा रहता हूं यह मुझे नहीं पता तो फिर तुम कहार ढूढ दू वही ना वो मोटू, वो प्राब्लम नहीं, वो तो अच्छी बात है, उस प्राब्लम का बनाऊंगा मैं, लाव ट्राइंगल और कर दूँगा, फिनिश आज से आपका खाना पीना सब बन, आज के बाद सिर्फ गाना बजाना, जिस चिडिया के पीछे आप थे न, वो तो पुर्र करके उड़ने वाली थी, वो तो सही वक्त पे आकर शिवम ने मदद की, तो वो नहीं उड़ पाई इस खुशी की मौके पर एक गाना हो जाए अच्छा, मुझे आप से कुछ बात करनी है, हम दोनों के बारे में बात करनी है, हम दोनों की परसनल बात है, इसलिए इंचलों को, तब लाडोलाक उठाओ, और रावारा हो जाओ, चलो चान बची, चलो, टाउन डालिंग, ओहो, ओहो, गुरू, कल और शिवम मंकी ने मुझे सच्चाई का पता चला, यही कि मुझे आप से बेंतिहां मोहबद है, चोटी के एंटिना को इतना ना हिला और रिसेप्शन हिल जाएगा, नौटी, आप से एक सवाल पूछू, क्या ये अपके चेहरे का जादू है, जो मैं बिगल कर पानी पानी हो जाती हूँ, के स्वीटी, भवानी अब तक घर नहीं आई है, शादी के लायक हो गई है, फिर ये म्यूजिक सीखने की क्या जरूरत, सोचा था संगीत सीख लेगी तो अच्छा लड़का मिल जाएगा, लेकिन वो उसे तो लाजशरम ही नहीं है, तुम्हारी वज़ा से, ऐसा उसने क्या कर दिया, क्या कर दिया, जब भी को याता है, गाय की तरह सिंग मारने दोड़ती है, मेरे जीते जी पता नहीं उसके शादी होगी की नहीं होगी, मरने की बात क्यों करते हो पापा, आपको इतनी जल्दी मरने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि मैं अल्रेडी अपने लिए अपने म्यूजिक टालेंट से सब के दिलों का टैनेंट बना हुआ, वही मेरा फेमेस म्यूजिक करू, श्री साथ सुरों का मालिक यानी समराठ मेरा दिल जीत चुके है, अरे फूटी किसमत हमारी, ये बच्ची अपना बच्पना कब छोड़ेंगे, बड़ों की इज़त को भरे बाजार में निलाम करते हैं, आप लिकी वज़े से हुआ है, इसके जिम्मेदार आप ही है, तुम किसे कह रही हूँ, बचा रही हूँ मैं आपको, और सुना रही हूँ इसे, पर मा, मैं कमेट कर चुकी हूँ, अब क्या करूँ, अरे रिडे, ये तु क्या कह रही है, गलत मत समझो, मैं सिर्फ शादी करूँगी, ऐसा ही कमेट किया है, तुम्हें उसमें क्या दिखाय दिया, बेटी, प्यार अंधा होता है पापा, वो फुल साइज बलून है, कुछ उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, कल वो शादी की बात करने आ रहे है, पापा अप रेडी रहना, मा, तुम भी रेडी रहना, दामाजी आ रहे है, बहुत बढ़िया सेलेक्शन है, अब फामली पोट्रेट कैसा होगा, ये भी देख लो, पार्वत्ती हमारे तो नसी भी भूटे हुए है, किसी तरह खाई से बचे तो सामने कुवा आ गया, अब ये विक्रब क्या कर ये तो बेताल ही जाने, आपने मुझे अपने साथ लाकर यहां क्यों बिचाया है, बापा, वो मेरे लिए घर में आकर इंतिजार कर रहे होंगे, अरे, मैं ये नहीं चाहता, इसलिए यहां लेकर आया हूँ, तु चुप बैट, अरे, ये अमंगल-मंगल आपती के समय यहा किसने बुलाया, इन्हें यहां मैंने बुलाया है, पापा, क्या कर गया तुम्हें, चलो भाग यहां से, पापा, रुको नो पापा, एक मिनिट, यहां कैसे, क्या कहा अंकल, और नहीं तो क्या तुम्हें दादा कहूं क्या, हलो, मैं तुम्हारी लड़की का पती, तुम्ह हाज करने से करन से नहीं हुगी एसा करने से कि पहले तुम्हें मेरी मर्जी जांनी होगी तुम्हारी मर्जी जानकर क्या करना मुझे हुपे टिक अभर है कि यूं तविस पॉछ ना कैसा क्वह इसे कोरो यह अ अरे यह कौन से लेंग्विज जर्मन लेंग्विज बुज़नी आते हैं चल मेरा हाच छोड़े गुरू अगर तुम ऐसे करोगे तो कैसा चलेगा वो मेरी अकल मेरी शेकल और मेरी परस्टनालिटी पर नहीं मार मेटी है गुरू वो तो मेरी वॉइस पर वाइस पर मार मेटी है गुरू वोइस पर हाँ आवे गेंडे तुझे क्या लगता है कि तेरी वोइस की पर है मैं नहीं जानता है यह ना गीत माला लोग गीत भक्ती गीत वेस्टन सॉंग सब को चेस वोइस कंट्रोल म्यूजिक प्लेयर पर बरकर रखा जरूरत के मुताबिक सांग प्लिक करके उसके साथ लिप सिंग करके तु लोगों को टोपी पहनाता है तेरे पेट पे बंदी है आईपॉट टेक्नालोजी चोटी में लगा हुआ यह जीपीए सेंटेना और कान में मिनी स्पीकर बूम बैक्स इन सबसे तु लोगों को बेवकूफ बनाता है अगर यह बात मैंने उ नहुबत प्यारी पहले यह फैसला कर ले जिंदगी प्यारी है वैसे मैं थोड़ा रिस्क ले सकता हूँ तो फिर मैं बता देता हूँ मुझे क्या नहीं गुरू जान है तो ही जान है चलो वह क्या है यह तो अभी छोटा सा बच्चा है इसकी उम्र ही क्या है और संगीत में बहुत ही साध्णा की जरूत होती है अगर अभी से इसकी साध्णा पूरी तरह भंग हो जाएगी यह ख्याल इसको आया है ना जरा बता दे एवी आज के बाद हम दोनों का रिष्टा कूरू और शिश्ची का है तो फिर मेरी प्यार का क्या होगा मेरा यहाल करने वाला ही तुम्हें सही रास्ता दिखाएगा अंकल जी तो फिर शादी के इरादे का क्या हुआ चुप ट्रेंगल फिर गेम सक्सेस पांडे भाई हमारा वो बीस एकर जमीन वाला काम जोटका उसे पूरा कर दो ना भाई तुझे बैठे बैठे भाई याद आया है क्या सामाज हो गया अब टेंशन मतले यह बताओ कि नई खबर क्याला है पांडे भाई याजी मंदर का उत्सब मस्धिक आ रहा है हर साल आप दिये डोनेशन को उस पुझारी ने ठिक का रहा था मंदरी जी ये कार्थिक महिना ही उसके लिए आखरी साल है इसके बाद वो रिटायर होकर घर के सामान की तरह कोने में पड़ा रहेगा उसके बाद मंदर का सारा रख रखाव हमारा ही होगा देख लीजिए गा ठीक है चलो देखते हैं तर याद रहे कि ये उस परमिश्वर पुझारी का आखरी उतसब होना चाहिए अरे बहु ये शीवं कहीं दिखाई नहीं दे रहा कोई जरूरी काम है कहकर कल रात को ही वो विदेश चला गया है बाबुजी शीबू मुझे तुमसे खास विशे में बात करनी है बुले पापा वो बात ये है परंपरागत पीढ़ी दर पीढ़ी सदियों से हमारे हाथों से होते आया है ये प्रधान मठाधीश का कारे निर्वाह करने का इतिहास उसके देखभाल और महत्यों के बारे में तुम अच्छी तरह से परिचित हो जी हां पापा मे मेरे पिता अपने कारेकाल में इस जिम्मेदारी को पूरी शद्धा के साथ निभाते आये थे उनके बाद मेरा चुनाव हुआ लेकिन आज चालीस वर्षों बाद आने वाले महाभरनी नक्षत्र के मुताबिक आने वाले समय के लिए मैं रेटायर हो रहा हूँ शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध इन पाचों अंशों को लेकर सत्वगुण, तमोगुण, रजोगुण इन सभी से कर्म सरणीय भेदानु भवह अंता आत्मा से प्राप्त होता है इसलिए बेटा मेरे बाद जेश्ठ पुत्र होने के नाते तुम्हें इस परंपरा क अगे बढ़ाना होगा, ये क्या पापा, आपको नहीं लगता इतना बड़ा फैसला लेने से पहले आपको मुझसे एक बार पूछना चाहिए था, आपका काम जिसे आपके लिए इंपोर्टन्ट है, वैसा ही मेरा काम मेरी लिए इंपोर्टन्ट है, मैं आपका ये कार्ये कर सकता पापा ये सिर्फ कार ये नहीं है सेवा है सदा भगवान की शरण में रहकर सेवा करने का महत्वपूंड कार है पापा मेरी ये नौकरी मुझे महिने में करोड़ों रुपए कमा कर देती है उसे छोड़कर मैं यहां पर पूजा पूरसकार अलंकार अभिशे करते चुड़े पैसे कमाऊं पापा बखवास बंकर बहुत हुआ फूजा अनुष्ठान के प्रति इतनी घिरी हुई बाते कर रहा है परमेश्वार देखो शीबू तो जो भी काम करता है करोणों रुपए की कमाई होती है लेकिन ये सब सपनों का भल है लेकिन भगवान की सेव फल की उमीद किये बिना भक्ती भावना से होती है संकट निवारन करने वाले भगवान की शर्ण में जो भी आता है उसके प्रति सर्वे जना सुखिनों भवन्तु कहकर अर्चना करने का स्वभाग्य तुम्हें अपने आप मिल रहा है बेटा जो कारे तुम इस वक्त कर रह है ऐसे शुबह अवसर को यदी तुम खो दोगे तो तुम से बड़ा मूर्खिस संसार में और कोई हो ही नहीं सकता पापा प्लीज मुझ पर ज्यादा प्रेशन मत डालिए चाहे कुछ भी हो जाए में अपना फैसला नहीं बदलने वाला पापा अगवान के लिए ऐसी बात तो मैं आकर गलत कदम उठा लूँगा तो कल पश्चाता भी मुझे ही करना पड़ेगा कैसी पश्चाता आपकी बाते कर रहा है तू आज तू तेरी पढ़ाई तेरी नोकरी तेरी तरक्की यहां तक की दो वक्त की रोटी भी तू खा रहा है तो वो सब भगवान शिव के कल या शिव की पूजा रादने करने से तू इंकार कर रहा है मुर्ग कहीं का पापा आप जिस शिव की बात कर रहे हैं उस पूजा को मैं ना करो यह भी पुर्खों की मरझी हो सकती है पुर्खों, परंपरा और उत्राधिकारी के नाम पर आप मेरी बली चड़ा रहें पापा, डादा के बोय हुए बर्गत के पेड़ पर मैं भाजी पर चड़ जाओं क्या, शिभू, जिन नौ ग्रहों की पूजा करने की बात कर रहे हैं, उन नौ ग्रहों के साथ मैं अपने ल एलेक्स, सोरी तो डिस्टर्ब यू अन यूर हॉलिडेर, खांद के साथ उसके पूरे गैंग को फिनिश करके तुम्हारे इंडिया जाने के पाथ, यहां ब्यूरो आफ लैंड मैनेजमेंट के हिसाब से, बड़े पैमाने पर फिर से ट्रक का धंदा शिरू हो चुका है, इ उसे खत्म करने के लिए ही तुम्हें यहां फिर से बुलाया गया है, माफिया नेटवर्क कुछ अलग तरह से काम करता है, किसी और धंदे में जब नंबर एक का आदमी नीचे आता है, तब ही दूसरे नंबर का आदमी उसकी जगे पर पहुंचता है, लेकिन यहां पर इंत यरास्मिन, युसुफ, आयशा, जफर और नुरू, ये लोग हर महीने पचास से साट टन ड्रग्स अवानुला खान से खरीदा करते थे, हमें उन्हें धून्डा होगा और उनका सफाय करना होगा कर दो कर दो कि अपर इंत हरे अब तक तो आप स्नान शाम की आरती पूझा सब खतम करके मंदिर के लिए निकल जाते थे आज क्या हुआ जी आप इतनी देर तक सोए हैं शिवु ने आपकी बात नहीं मानी इसलिए आप परिशान मत होईए आपके बाद शिव का प्रसाद देने वाला कोई नहीं है तो क्या हुआ शिव अपने भब्तों के लिए खुद ही अपना रास्ता निकालेगा मैं कब से बोले जा रहे हूं लेकिन आप जवाब ही नहीं दे रहें क्या हुआ है आपको एजी सुनिए सुनिए एजी सुनिए सुनिए ना शीबू प्रस्थान कर चुका है उसे तुनिए मुक्त ने देना माँ मैं आज वापस जा रहा हूं मा यहां की सारी विधे संपन करने के बाद तुम भी मेरे पास आजाना मा पापा नहीं रहे तो तुम यहां रहकर क्या करोगी मा ददो आप इन्हें समझाते क्यों नहीं अगर मा मेरे पास आ जाएंगी तो इन्हें अपने दुख दर्द से छुटकारा मिल जाएगा हमारी सोच जैसे अगर सब कुछ होता तो दर्द से हर किसी को छुटकारा मिलता संसार में हर कोई हसी खुशी के साथ जीवन बिताता ये सब कुछ छोड़ कर तुम्हारे साथ आना हमारे लिए बिल्कुल मुम्किन नहीं इतने सालों तक यहार है हम इस मंदिर और जैगे को नहीं चोड़ सकते है यही हमारा स्तित्व है तेरे पिता को गुजरे हुए अभी तीन दिम भी नहीं हुए और तु अपने फर्ज को छोड़ कर जाने की तैयारी कर रहा है वहाँ सैटलाइट लॉंच होने वाला है दद्दू मेरा जाना जरूरी है देखो बेटा पिता के वचन का पालन करने के लिए वनमे गय श्री राम जी जैसा तो तु नहीं बन सकता माता पिता को कंधे पर ले जाने वाला श्रवन कुमार जैसा महान बेटा भी तो तु नहीं बन सकता बेहतर है कि तू चला ही जाए अरे अरे सुनो भाई आपके लिए खुशकबरी है वर्षों से जो आपका दुश्मन बना बैठा था वो परमेश्वर पुजारी सीधर कहला इस चला गया इतना ही नहीं उसके बाद उसका उत्राधिकारी बेटा ये कहकर विदेश चला गया कि मुझे जमेले में नहीं पढ़ना है इतना अर्चा मौका हमें अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहिए छी लेना चाहिए उसे तेरे माथे पर लगाया हुआ मेरा ये भस्म मेरी किसमत में लिखी हुई मंदिर की वो जमीन मुझे वापस ला कर देगा आज के बाद उस मंदिर का यही उत्तराधिकारी है और यही वारिस है हमसे ऐसा क्या अपराध हो गया जिसके लिए तुम हमें ऐसी सजा दे रहे हो सदियो सदियो से काल भैरब बने हुए हो हम श्रद्धा से तुम्हारी सेवा करते आ रहे और तुम्हें जरा भी चिंता नहीं तुम हमसे यह अपनी सेवा का सवभागे क्यों छीन रहे हो बताओ भगवन बताओ अब तुम ही हमें कोई रास्ता दिखाओ हुँ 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 ह Tra हुँ हु झाल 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 यह तुम लोग क्या करने जा रहे हैं पिछले चार सालों से इसी मंदिर में सहायक पुजारी बनकर सेवा करने वाले पुजारी को हम मठाधिश की कुरसी पर बैठाने जा रहे हैं असन हो वो करे इनके वन्ष़ोजोग का है पुराने मठाधिश का पुत्र हुआ तो क्या हुआ अम इससे अपना मठाधिश नहीं मानते इसमें उस पद के लिए कोई योकिता है क्या मैं ही अगला वार इस में ऐसा कोई तावा ठोकने के लिए ये कोई तुमारे पूरवजों की जागिर नहीं है सिर्फ जागिर की बात होती तो मैं उसे छोड़ देता ये अस्तित्व की बात है हमारे पूरवजों का अस्तित्व उस स्थान में बैठने के लिए तेरी क्या उकात है? तुझ में क्या योगिता है? तब यह क्या जानना है पूछा हो? ऐसा क्या? भुरू जी, सारी जन्ता के सामने ये परिक्षा हो जाए, अभी की अभी फेंसला हो जाएगा हमारे धर्म में देवाले मतलब एक सशक्त विवस्था है यहां सिर्फ विश्वास पर ही सब कुछ नहीं चलता मुख्य द्वार से लेकर गर्व ग्रिह तक, हमारे कुल देवता से लेकर अंतिम पंक्ती तक पग पग पर नियम शास्त्र का अंश होता है देविये शक्ती को केंद्रीत करने के लिए सिर्फ मान लेने या भावना को पालना ही काफी नहीं होता उसके लिए रिशियों के दिये हुए ज्यान की प्राप्ति होनी चाहिए अर्चना करने वाले के प्रार्थना अगर सही है तो तबेले का पत्थर भी शिव बन जाता है लेकिन पूजा में अगर रत्य भर भी चूख हो तो शिव को शिला बनते देर नहीं लगती संसार के मोह माया में भठके हुए तुम हजारों साल का इत्यास रचने वाले इस मंदिर में किस तरह मठा धिरिश का कारे समालोगे मैंने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे हमारे धर्म को चोट पहुँचे स्वधर में निधनम श्रया ऐसा गीता में लिखा है निध्य अनुष्ठार और पूजा अर्चना में किसी तरह की कोई चूक नहीं होगी ये वचन में देता हूँ खुशी की बात है तुम्हें शास्तुरों का ज्यान ही नहीं है फिर तुम मठाधेश का कारे कैसे कर पाओगे भागवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा है तस्पाज शास्त्रम प्रमाणांते वर्तते कामकारता हन्ता ये चौदवे अध्याय में कहा है उन्होंने शास्त्रों की ज्यान के बिना मन मुताबिक उसका उचारन नहीं करना चाहिए ऐसा श्री कृष्ण ने कहा है क्या ये चौद्वें अध्याय में नहीं बलकि सोल्वें अध्याय का तेई स्वाश्लोग है। इसका आर्थ है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। स्वृति, निगम का मतलब है वेद, आगम का मतलब है धर्मशास्त्र, स्वृति का मतलब है मंत्र, तंत्र, विज्ञान, सारे कर्मों का निर्मान, प्रतिस्थापना, आर्चना, सारे विधिविदान, आगमशास्त्र के अनुसार ही होने चाहिए। निगम मंत्रों का अच्छारण अगम जैसा ही होना चाहिए। जिस कार्य का निर्माण अगम शास्त्र के अनुसार हुआ है। उसी विधान के अनुसार पूजा अर्चना होनी चाहिए। हमारा देवाले शिवाले के अनुसार ही बनाया गया है। और हमारे शिवाले मुख्य तह 28 प्रकार के होते हैं कारण कामिका, योग चित्य, दीप, सुक्ष्व, सहर्षरा, आधी-आधी हमारा मंदिर कारण कामिका पध्धती से बना है उसके लिए माता की आराधना और श्री चक्र की स्तुती श्री विद्या के संप्रदाय के अनुसार ही होनी चाहिए शिव के अनुसार पंच ब्रह्मा मतलब कौन है? शिव का पंच मुख भी पंच ब्रह्मा है उनके नाम है सद्य जोता, वामदेव, अगोर, तत्पुरुशा ईशान और इन पाँच मुखों से ही न, म, शी, वा, या, नमशिवाय से ही पंच अक्षर मंत्र उत्पन हुआ है इन पाँच मुखों को चैतनी देने वाला शिव ही पंच मुखों कर संसार का नायक है अच्छी बात है, और एक छोटा सा प्रश्न, शिवम राज कोन है? कोई कले नहीं, किसी का वद नहीं, असत्य वचन नहीं, कोई एहंकार नहीं, किसी का उपहास नहीं, स्वयम की प्रशंसा नहीं, औरों का अपमान नहीं, यही आत्मशुद्धी है, यही भैरव की सिद्धी है और यही है परम्पता परमात्मा की अम्रित वाण। ब्राहमन कुल में पैदा होने वाले और भेदभाव का तिरसकार करने वाले सब में समानता लाने वाले बार्वी शताप्ति में पैदा हुए वस्वाराजी के बारे में ही आप पूछ रहे थे क्या? बिल्कुल सनातन धर्म ने ही मूर्ति को पूजने के प्रथा की शुरुवात की थी तब से शिव के आगे बैठे हुए है नंदी महाराज उसके बारे में बताओ नंदीश्वर शिव पराण के अनुसार शिलाक के आगे बैठ कर तपस्या करने के फलस्वरूप शिव के यह अंश्च से अवतरित हुए है रिशी मुहियों के वेध वाके के अनुसार ही धर्म के चार स्थम हुए है सत्य, अहिंसा, शुची, धर्मपत संपादन इन चारों स्थमों पर ही धर्म की सच्चाई टिकी है इनीने हम सबको ग्यान दिया है धर्म का शद्धा से पालन करने पर हीश्वर प्राप्त होता है नंदी महराज के दर्शल के बाद ही शिव की पूजा होनी चाहिए धर्म का रक्षक ही भगवान है भगवान को देख कर सत्य आशरन करना ही धर्म है शिव पर द्रिष्टी रखने वाला भग्त आनन स्वरूप होता है और वो आनन स्वरूप ही लंदी महराज है मानता भश्म धर्म तीन रेखाओं में ही क्यों होता है उसे आड़ा खीचने का कारण जा है अगनी सारा भश्म वर्चस्व को तेज को आयूश रक्षा पवित्रता और शांति प्रदान करता है भश्म भाशनात भसितम प्रोप्तम भक्षकिल भश भक्षनात इसका अर्थ स्वर्तिव्याक्या प्रकाश स्वरो पाप का नाश करने वाली है भश्म ओमकार में आकार ओमकार मकारों को रिगवेद साथ ही यजुरवेद और सामवेद को ब्रह्मा विष्टु महेशवर जी का प्रतीक मान कर भस्म की तीन रेखाएं माथे पर लगाई जाती है माथे की लिखावट को शुब बना कर उसे परिवर्तित करने की शक्ती भस्न में होती है आने वाले संकट का संकेत होता है ललाट की रेखाओं के अनुसार ही भस्न को भी आड़े रूप में लगाये जाता है बना के ठीपित करने के अनुसार है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो शिवम बेटा हाँ मार मेरा चनम सार्थक हो गया बेटा बड़े बड़े विद्वान लोगों के पूछे गए सवाल निगम आगम भगवद गीता वेद और पुरान अर्चना अविधी विधान सब कुछ तुमने इतने सरल तरीके से कहा है इसका मतलब भगवान शिव ने ही मेरी कोक से जनम लिया आज में धन्य होगे बेटा माह तुम ही मेरी प्रथम गुरु हो जब तुम तुलसी तुलसी दुर्गा भद्रा कहकर विंदावन की परिक्रमा करती थी तब मैं तुम्हारी हर बात सुनता था जब मैं तुम्हारी गू मैं खेल-खेल में ही उसे याद करता था मां दद्दू संध्या के समय मुझे गायत्र मंत्र सुनाते थे जिसे मैं कविता की तरह याद कर चुका था संसार के किसी भी कोने में जाता हूँ महा पर भी मैं संध्या वंदन करना कभी नहीं बूलता मां हमारे पूर्वजो का वो मंदिर हमारे लिए अमूल्य धरोर है और शेव की सेवा ही हमारा धर्म है अगर कोई चल कपट से उससे चीनने का प्रियास करेगा तो मैं ऐसा कदाचित नहीं होने दूगा शिवम बेटा इस घर का बड़ा बेटा बनकर हमारे वन्ष का ही नहीं बलकि तुमने परंपरा की भी रक्षा की है पितरों को हर वर्ष पिंडदान करने से कहते हैं उन्हें मोक्ष की प्राप्ती होती है नहीं आज तुमने भगवान की सेवा के लिए हाथ आके बढ़ाया ह इसलिए आज उन सभी आप माओं को सच में शांती मिली होगी तेरा पिता कहता था तेरे कदम कहीं पर भी नहीं टिकते हैं लेकिन आज उस भगवान की चरण में तुझे सदा के लिए स्थान प्राप्त हुआ उस शिवा के पास आज तक एक ही नंदी था लेकिन आज के हो गया बिना वारिस के मठाधीश की जगह पर आपने अपने आदमी को बैठाना चाहा तो वो भी मिट्टी पलीद हो गई को लेल से निकला पत्थर निशाने पर लगे तो ही किसी ने ताली बचा कर सारे पंच्यों को खेट से उड़ा दिया अब उसे नहीं जीना है उसे ज चावी गर्बग्रे की चावी खजाने की चावी सेवा सतकार से लेकर भगवान की आभूशन तक का हम लोगों ने डुप्लिकेट बना रखा इस हाथ से निकाल कर इस हाथ में रख दिये तो सब खत्म मंदिर के तमाम जागीर और जिवरात के मालिक हम ही है हम ही है मालिक भू वो अपने बाप से भी दो कदम आगे है तुमने देखा नहीं इतने साल इस गाउं से दूर रहने के बावजूद वो कैसे उस दिन पैपैपै कर रहा था जो भी हो अभी हमें थोड़ा सत्रक रहने की जरूरत है वरना पासा कहीं उल्टा ना पड़ जाए जब तक परमेश्व पर कहीं दर्शन हो गए आप यहां किसकी प्रतिक्षा कर रहे हैं नंदी महराज केवल शिव की प्रतिक्षा ही करते हैं हम भी वह ऐसे ही हैं मंदिर के रक्षा करने के अलावा कुछ नहीं करते हैं किसने कितनी चोरी की है और कहा कहा हाथ मारा है अकाउंट्स देखने के बा अलब आप कहना क्या चाहते हैं कि हम इस मंदर के हिसा में गोड़ाला करते हैं मैं कसम खाकर कहता हूं एक छुट्टा पैसा एक पैसे को भी नहीं चुआ मैंने बिल्कुल तुम्हें पैसे को नहीं चुआ लेकिन रूपियों को निगला है वो भी करोड़ों रुपए है 25,000 रुपए प्रती दिन एक माह का 6,75,000 रुपए और एक साल का 21,000 रुपए होता है अकाउंट में तुम लोगोंने लिखा है साड़े 3 करोड़ इसका मतलब है तुम लोगोंने जूट बोलकर 2,89,000 रुपए हरपा है इसके अलावा चोटी मोटी चीजों को मिला कर होता है 30 करोड रुपए साल आना लेकिन अकाउंट में तुम लोगोंने लिखा है साड़ करोड तुम पुराने हो इसलिए अपमां नहीं करना चाहता है। मैं तुभारे सामने एक better प्रस्ताव रखता हूं तुम लोग 30 करोड एक साथ मन भरो 30 दिनों का समय देता हूं, 1 करोड तीस करोड तीस दिनों में चुका दो ऐसा हम सब को धंकी दे कर गया है वो फुशिया मनाओ की अब तक वो सिर्फ एकाउंट की फाइले देख रहा है अगर उसने हमारी पुरानी फाइले खोल दीना तो हम तीनों जन्द हर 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 महादेव के पास पहुंच जाएंगे अभी अभी तो उसने भागवा कपरे कंधे पे डाला ही है पाताल चले जाए तो भी नहीं छोड़ने वाला है वो हमारी भणाई इसी में है कि हम टाइम पे पैसा लाटा दे हैं पहले तो शान से कहता था अम इमएस्ट करेंगे उससे हम करोडू कमाएंगे बड़े बड़े कम्पलेक्स बनाएंगे इसलिए हमने सारे पैसे इंवेस्ट कर दिये नहीं दिये तो वो क्या भी गाड़ लेगा उसे उसके बाब के पास भेज दिये तो अपने चेले लोगों को खंबा पिला कर छोड़ दूंगा और चेखने के लिए उसे पेश करूंगा तो मेरे चेले लोग उसकी बस हड्डियों का टुकड़ा छोड़ेंगे हड्डियों का टुकड़ा ही चलगे हो मेरे चेले लोगे उस हाराइए मुला मेरे नुटा मेरे चेले तो मेरे चेलेस अपने चेलेए हुआ झाल लुआ हुआ हुआ झाल हुआ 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 झाल धड़ ख़चए धड़ आध प्राठी राध प्राठी आध प्राठी लेख प्राठी जिसना प्राठी आध और सुम्हा प्रेतान। कर दो कर ठ कर दो कर दो अपर रहको जह स्केर 가능 लिएट इंटेग इंटेफल झांभट बप़्े करो जा है झांभट झांभट मेन! कर दो अजके अए इन आख सबुड़ाय आख सुड़ाया आख साव अजगा है युझ आख सुड़ा इन आख ते अ आख सबु़ है झाल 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 कर लिया तुरे क्या किया वापस आ गया जाले इसे तो पूद्दा जी ऐसे वारोग तो मर जाएगा यह इसकी बातर में आकर 20 करोड में वेस्ट करते हैं अब देख लिया यह काम तुम जैसे चिंदी चोरों के बसका नहीं है इसके लिए तो किसी बड़े किरों को सुपारी द घुड़ रुघ्या भाई सामने से में कशने में मिल गया है अमाउंट का क्या हूआ ट्रांसफर कर रहे है ऑके मुनीर का है देखा 100 साल तक नहीं मरेगा यह मुंबई से एक डील मिला है भाई एक पुजारी के लिए इस तरह की चिलर डील में हाथ नहीं डालने का कितनी बार समझा है मैंने करोडो का डील है भाई एक पुजारी को टपकाने के लिए करोणो रुपे की डील इसलिए उसका फोटो फैक्स करने को कहा है झाल झाल एक पुजारी को मारने के लिए हमारे दंदे में पहली बार करोडो की सुपारी मिली है निशाना चुकना नहीं चाहिए निशाना सीधे उसके सर पर लगाना जरा हम भी तो देखें ये करोडो की चीज है कौन झाल ये वापस आजाओ रे वापस आजाओ आमसून, आपसून, शिकर घुन्दों पोसी सु पेज Saysू बेलाय तुम-tुम समा सूद्धुम सीजपासू हिए बस he के से सूदुम झाल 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 विदेश में अपने देश का गाना सुनकर मेरा दिल बाग बाग है बहुत खुशी मिली है मुझे आपकी तारिफ मवाली बॉइ तुम अपनी खुशी के लिए गाती हो या फिर महफिल की खुशी के लिए दोनों के लिए क्या है ना ये मेरा पेशा है यहां गाकर कितना कमा लेती है मुझे सिर्फ ले जाने का इरादा है या फिर खरीदने के इरादे से आयो हो तुम इरादा जो भी हो अगर नहीं मानी तो उठा कर ले जाओंगा स्टाफ बना कर रखोगे या अपने दिल में बसने का मौका दोगी मेरे दिल में पैसे रहते हैं चाहो तुम के साथ खेल सकती है बोले चिल्लर में खेलोगी या लाखों में ऐसा क्या काम करते हो जो इतनी कुमाई है लोगों की जिन्दगी का सौधा करता हूँ तुम नहीं समझागी क्यों स्नेक तुम मुझे बहुत अच्छी लगी मैं तुम से कुछ नहीं चुपाऊंगा है ह्ज़ बहुत कि कRI दुम करता है कि फ्धर लाट ग्रह नहाँ यूब को अब धूअ अब ढूल होगा बोल्ड जो हएं नहीं इन एब को न आएगा बताई समीर नौ बेबी खुश्वन थाएगा ग्राउंड पर प्लेयर्स मेरे कहने के मुताबिक ही आते हैं वन बॉल तो गो शीक्स रंस तु इन लास्ट रिकेड गॉमान गॉमान बेबी यू टेल में वन फिक्सिंग में कितना पैसा कमा लेते हों मैं गेम फिक्स करता हूँ पैसा कमाने के लिए पबलिक को उल्लू बनने के लिए उन लोगों के लिए क्रिकेट ही सब कुछ है और मेरे लिए पैसा टीम जीतती है तो पुरा देश सेलिबरेट करता है और हार गए तो सभी मू लटका लेते हैं और इस्पेशली ये जो इंडियन प्लेयर्स है ना उन लोगों को हार्ड कैश नहीं चाहिए और थ्रेटनिंग कॉल्स भी नहीं चाहिए उनके होटल के रूम में चियर गर्ल्स को भेश कर उसका हम फोटेज बनाते हैं और फिर सारे प्लेयर्स हमारे इशारों पर नासते हैं मैं हूँ थर्ड अंपायर तुम्हें इंडियन से इतनी नफरत क्यों है? क्योंकि इंडिया ने ही मेरे सिटिजनशिप को कैंसल किया है इसलिए मेरे ख्वाहिश है कि वहां का हर सिटिजन, टेंशन, डिप्रेशन और सेप्रेशन की आग में चलता रहे पूरे देश भर में असली नकली के फर्क ना होने वाले फेक करेंसीज चलने चाहिए पूरे इंडिया की आर्थिक स्थिती को मुझे चिन भिन करना है देश का हर एक इंसान पैसे पैसे के लिए मोहताज बन जाए Wonderful plan, don't worry, तुम्हारी खातिर उस देश के खातिर में कुछ भी करने के लिए तयर है Hello Gadget, I'm the complete network और phone pause का सारा details इस हार्ड डिस्क में है बाद में phone करता हूँ मुझे क्या करना होगा उसका future plan क्या है, उसे किस तरह एक्सक्यूट करने वाला है यह जान लो कली उसे और उसकी सारी गैंग को मेरी बताई हुई जगे पर ले आना, ओके बाद में वैसा ही करूँगी जैसा तुमने कहा है भाई, लास्ट मन सिर्फ नौर्ट जोन का ही काम हुआ था, सिर्फ दो सो करोड की रेवनियर जनरेट हो पाई है भाई इतना कम होने के बावजूर इस महीने का कंसाइन्मन अभी तक नहीं आया है सैम्यूल, इब्राहिम, शेट्री, वाहिद, आब तक किसी ने भी कॉंटेक्ट नहीं किया है भाई इसकी वज़े, अंडर वर्ल्ल में अलेक्जेंडर नाम के एक नए बंदे ने एंट्री लिया है वो कहां से आया, पहले क्या करता था, उसकी पहचान क्या है, ये किसी को नहीं पता वो बहुत बड़ा खिलाडी है, जो काम किसी के बस का नहीं उसमें वो बेजिजख हाट डालता है सबको उसने खुश रखा हुआ है, टनो के हिसाब से मौल सप्लाई कर रहा है, वो भी कम रेट में मार्केट को एकदम सस्ता करके, हमें हफता देने वालों को भी उसने अपने कबजे में करने का प्लान बनाया भाई कल अगर उसका डील ओकी हो गया तो भाई, हम लोग मुश्किल में आ जाएंगे अब तक जितने नेटवर्क को तुम इस्टैब्रिश करते आये हो, वो उसे अपने कबजे में ले लेगा उसे ऐसा मौका मत दो भाई, मैं ही उसे जाकर भून देता हूँ तुम्हीं जाने की जुरुत नहीं स्नेक, यू आ राइट हमारा कोई भी आदमी चाहेगा तो वो अपना प्लान चेंज कर देगा इसलिए तुम्हारा जाना बेटर है वारा कोई जाना जाउ झाल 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 यूमन ट्राफिकर्स, ड्रग डिलर्स, आम सप्लायर्स, सब को एक साथ बुला कर मा रहा है, मतलब वो बहुत चलाख है भाई, हमारी कमपनी डूब रही है, पूरा नेटवर्क बिगार दिया उसने, आप उसे नेगलेट कर रहे हैं, तब ही वो उचल रहा है, मैं उससे मिलना चाहता हूँ, मुझे उसे एक बार देखना है, मीटिंग फिक्स करो, हुआ अलेक्स, अलेक्जेंजर, मैं सोच रहा था तु को इट्रैलियन, अमेरिकन या फिर ब्रेजिलियन होगा, उस दिन तु फिक्स किये हुए टाइम पर नहीं पहुचा, उसी वक्त मैं समझ गया कि तु पक्का 99% इंडियन है तु जैसे पर दोसी लोग टाइम को फालो करते हैं, और हम जैसे इंडियन को टाइम फालो करता है, रियल डाउन को देखने के लिए तु दस मिनिट पहले आया है, जरा अपनी गड़ी तु देख ले एक चोटे मोटे गैंग को मार दिया तो अपने आपको बहुत बड़ा डाउन मत समझ, हाँ इस माफिया नाम के सागर में कितनी ही मचलिया हैं, लेकिन इन सब के बीच खतरनाक शार्क मैं ही हूँ, फिर भी तेरी हम्मत की दाद दीनी होगी, इस डाउन को देखने के लिए तु अकेला आया है, वो भी बिलकुल नहत था एडते लिए जाँच्पट ए Two एद देख attracts व मत सम थे याँड़ा है इस तरह से पिछले पच्छी सालों से हमारे देश पर ही ऐसे अटेक पर अटेक क्यों होते जा रहे हैं ये सब सिर्फ पिछले पच्छी सालों से नहीं हो रहा है सर बलकि पिछले हजारों से हमारे देश पर आक्मन होते आ रहे हैं इबराहिम लोदी, अलाओ दिन खिल जी, महमद गोरी, पाबर, औरंग्जेब, चंगेज खान से लेकर आजकल के जमाने में दाओद इबराहिम, छोटा शकील, अफजल गुरू, अजमाल कसाब, यासिन भटकल, साथवी शताब इसे लेकर 21 सदी तक हमारे देश पर हमले होते आये हैं सर पिछले दिनों हमारे देश पर जो हमला हुआ था, उसके पीछे एमान उल्ला खान का हाथ है सर वो माफिया का खेल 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 रहा है, तो हमें भी माफिया का खेल खेलना चाहिए टेरेरिजम का अंसर टेररिजम ही है उस दिन तुम्हें खान को शूट करने के बाद उसके गैंगे बचे हुए लोग तुम्हें कहां मिलेंगी ये इंफरमेशन में ने तुम्हें दी उन सब को फिनिश करने के बाद तुम इंडिया लोटाएं मैं भी निकलने के बारे में सोच ही रही थी कि तभी मुझे मुझे मुनिर मिला और बरलीन रोम ले गया वहां खान को दफनाने के तयारी चल रही थी सबसे शौकिंग बात तो ये हुई कि मेरे सामने अमनुला खान की डेट बोडी पड़ी पड़ी हुई थी और उस डेट बोडी पर अमनुला खान ही फूल चड़ा रहा था तुमने जिससे मारा वो उसका डुपलिकेट था मैंने तुम्हें ये बताने के पूरी कोशिश की बड़ इंट हैपन वो मर गया ये खबर बिल्कुल एक आग की तरह पहल गई उसे हर कीमत पर अपनी मौत का बदला लेना था वो तुम्हें माफ कने के मूर में बिल्कुल नहीं था उसके दिल में बदले की आग बढ़ती जा रही थी वो दुनिया के हर कोने में तुम्हें डून रहा था उसका सिफ एक ही मकसद था तुम्हारी मौत कुछ दिनों के बाद उसे बिहारी गैंग से किसी को माने की करोडों की सुपारी था उनके भेजे हुए फैक्स को देखकर मैं पूरी तरह शॉक्ट हो गया प्रीस्ट के गेट अप में वो तुम्ही थे या कोई और ये मैं नहीं समझ पाई एक पल के लिए ऐसा लगा प्रीस्ट का गेट अप शायद किसी मिशन के लिए तुमने चेंज किया हो मैं पूरी तरह कनफ्यूस थी मैं किसी को फोन नहीं कर पाई मैं पूरी तरह मजबूर थी मुझे उस वक्त सिफ एक ही चीज सूजी कि उन्हें किसी भी हाल में तुम्हारी तस्वीर नहीं मिलनी चाहिए फाइनली मुनीर तुम्हें मारने के लिए इंडिया आ रहा है जैसे ही ये बात मुझे पता चाहिए मैं किसी तरह वहां से निकल भादू और तुम तक पहुचकर तुम्हें बचाना मेरा मिशन बन दिया इस इंकम्प्लीट ऑपरेशन को कैसे कम्प्लीट करोगे इसे आपको ही कंटीनियू करना पड़ेगा सर ये तुम क्या कह रहे हो दर असल बात ये है सर पिताजी के स्वर्वास के बाद मंदिर की सारी जिम्मेदारी मेरे कंधों पर आ गई है लेकिन ये भी तो तुम्हारी जिम्मेदारी है हाँ बिलकुल है सर इस काम का चुनाओ मैंने अपनी मर्जी से किया था लेकिन मंदिर का काम मुझे अपने आप मिला है सीक्रेट इंफोमेशन और कांटन टेरर अटेक में तुम कितने एक्सपर्ट हो ये सब अच्छी तरह से जानते हैं तुमने गिव अप कर दिया तो इस आपरेशन को कम्प्लीट कौन करेगा मैं नहीं हूँ तो क्या हुआ सर इस काम को पूरा करने के लिए यहां पर एक से बढ़कर एक आफिसर है लेकिन वहां मेरे सिवा कोई नहीं है सर मैंने अपने घरवालों से वादा किया है उन्हें प्रामिस किया है अपना बचा हुआ जीवन मंदिर को समर्पित कर दूगा क्योंकि हमारे पूरवजों का वो मंदिर सदियों पुराना है जिसके हिफाज़त बहुत जरूरी है सर I am very sorry to resign from my job सर नमस्ते अरे कैसे हो शर्मा जी मैं ठीक हो घर में सब कुशलमंगर सबी लोग ठीक है हाँ आपका पोता रॉक का एजेंट है ये सुन कर बड़ी खुशी है ये वी जी बाबुजी मैडम जी नमस्ते आपके पोते के बारे में आपको पहले से पता था अरे नहीं लेकिन वो जो भी करता है अच्छा ही करता है वो घर पे है क्या मुझे उन से मिलना था वो उपर है तुम्हारा इंतिजार कर रहा है जाओ मिलो जे ठीक है सर मुझे आपको कुछ बहुत ही जरूरी बाते बतानी है जरूर बताईए सर आप रिजाइन करके आये हैं मुझे ये बात बता चली है लेकिन उसे एकसेप्ट ना किया जाए मैंने बड़े अधिकारियों से इसा रेक्वेस्ट किया है उसका कारण ये है कि आजकल जो क्राइम चल रहा है उसे हम लोग कंट्रोल करने की बहुत कोशिश कर रहे है लेकिन कामयाभी नहीं मिल रही है सिर्फ इतना ही नहीं इस मंदिर के जमीन पूरे सौ एकर तक फैली हुई है और इस पवित्र जमीन पर चंदन के लगणियों के स्मग्लिंग हो रही है ऐसा कंप्लेंड आपके फिता जी ने दिया था जो अभी तक पेंडिंग पड़ी हुई है सर इस सारे काम के पीछे भूतनात का हाथ है सर उसकी पहुच सेंट्रल तक होने की वज़र से हम उसका कुछ भी नहीं विगाड़ पा रहे हैं सर आपने जिस तरह से इंटरनेशनल माफिया को धूल चटाया है उसी तरह से इस केस को भी हैंडल करेंगे तो हमारे डिपार्टमेंट को भी हिम्मत मिलेगी सर आप एक काम कीजिए इस ऑपरेशन के लिए मुझे दस अच्छे काबिल आफिसर्स दे दीजिए आगे क्या करना ये मैं देखता हूँ क्या प्राब में प्राब देखता हूँ आप रहाँ है करोंगे तुमारी एतनी हिंबर देवस्थानों पर कब्जा वो भी मेरे हुते वे देवस्थान पर नजर डालोगे माथे पर भस्म लगाकर इस भूत नाग की जॉकट पर आखिर तु पहुंची गया इसके टुकडे टुकडे कर दो दूसरों के माथों पर भस्म देख कर तेरे तन बदन में आग लग जाती है नो ले जाओ इससे इतने बर्सों से गवन किया हुआ करोड़ों रुपिया चांदी सोना हीरे जवारा सब लाका हम फिर से मंद्रिये खजाने में जमा कर देंगे हमें अरेस्ट करके हमारी बेसेदी ना करो माही बाहिए तुम लोग आस्तिन के साप हो देवाल है कि बदनामी न पूरे पांच घंड से मैं तुम्हारा यहीं इंतजार करें तुम्हारा गई थी स्टूड़िस के लिए इंडिया आई हुए तीन सो जिहादी स्टूड़न्स के रहने का इंतजाम करने के लिए मैं वहां गई थी और कोई सवाल जेरी तो यह स्नेक नहीं है तुझे अंदाजा भी एक ओन है मेरे दिल का टुकड़ा है यह ला ला गला गला तुझे जानती हूं इसने क्या देखा यह जिस डील में तुम्हारे साथ गया था वही पुजारी की सुपारी जो हमें मिली थी जिसमें चार करोड हमें मिलने थे उसे पुजारी की रूप में एलक्स मिला जो हकिकत में शिवम राज है जब बिहारी गैंग को लेकर यह शिवम राज को मारने गया तो तुम नहीं आकर उसकी जान बचाए ऐसा का इसने मेरी दिलरुबा मेरे लिए अपनी जान दे सकती है वो मुझे कभी धोखा नहीं दे सकती अभी बोलू तो अभी जान दे देगी हो मैं तुझे नहीं छोड़गा मेरी जिंदगी का मकसद तो यही था कि तुझे मौत के खाट उतारूँ जिस दिन तु माफिया से टेररिजम में टरन हुआ इंडिया पर अटैक शुरू कर दिये उसी दिन शिवम ने तुझे टार्गेट बना कर अलेक्स बनकर यहां इंट्र इसलिए तेरी माफिया से तुझे ही दूल चटाई तुम्हारे डुप्लिकेट के बारे में हमें देर से पता चला इसलिए अब तक तेरी सासे चल गही है मेरे डुप्लिकेट को मार कर यह मत समझना कि तुझी गया है सारे इंटरनेशनल माफिया मेरे नाम से धर्थर कामते हैं समझा अच्छा सुन तुझे काम कर तेरे मरने की दिन बहुत करीब आरे इसलिए तुझे तुझे ऐसा कर कि सारे अंडर्वर्ड वहलों को अपनी माउ कोई कमी मत करना कोई कंजूसी नहीं उसके बाद तो निकल जाना ठीक है ना अबे अकल के दुश्मन उससे पहले मैंने मंदिरा को क्यों मारा यह सवाल नहीं पूछेगा क्या मेरा धंदा, मेरी इमेज, मेरा कारोबार, सब कुछ बरबाद करके तुझे जाकर छुप जाएगा और मैं तुझे ऐसे ही छोड़ दूँगा तुझे इस गलत फैमी में जी रहा है क्या मैं जिन्दा हूँ, ये जानने के बाद तुझ में मेरे सामने आने की हिम्मत ही नहीं है मंदिरा की जान मैंने ली है, ये सुनकर भी, बदला लेने के लिए तुझ मेरे पास नहीं आएगा इतना बड़ा नामर्द है तुझ, इस मंदिर के जिम्मेदारी मेरे कंदों पर नहीं होती तुम्हें महाँ जरूर आ जाता तेरे आने तक इंतजार करने का वक्त नहीं है मेरे पास अबे तुझे तो मैं हर्गिज नहीं छोड़ूँगा, मैं खुद आ रहा हूँ जिस मंदिर के लिए तु अपनी नौकरी छोड़ कर इस्तीफा दे कर दुबक कर बैठा है ना वहीं पर आकर मैं तेरे साथ उस मंदिर को शंशान बना दूँगा और तुझे भी वहीं कार दूँगा चुब बे शैतान की आउलाद तो जैसे लोग सदियों से वही काम करते आये हैं मंदिर तोड़ो और खुद को महान समझने की गल्ती करो कभी खुद का तो कुछ नहीं बना सके अगर तुझ में वाकई इतनी हिम्मत है तो आजा, आजा सामने मंदिर उड़ाना तो दूर की बात है सर्फ यहां की एक एट को छू के दिखा आ रहा हूं, आ रहा हूं तेरे पास स्था सिर्फएड़ सामने की बात है स्था सार्फएव च्की थख्छचचचचच looking स्था सցवाना तेरिग, स霁ख़गद से रहा हूं, आञा हूं, अन Austria करेक्ट टाइम पर हम लोग पहुँचे हैं उसके हवन खत्म करने से पहले ही पूरे मंदिर को धूल में मिलाकर उसे यहां घसीटते हुए ले आओ उसके समाधी में यहीं बनाओगा जाओ कर दोगर कर दो कर दोगिया जाओगा जाओगा कर दो एल, यहींट नहीं नहींट कर दो कर दो तो हम खाँ वेः यहींट ए शिवम्राज तूने मुझे चैलेंज किया थाना कि इस मंदिर की एक इड भी छूकर नहीं दिखा सकता वो भी इस अमानुल्ला खान को यह खान क्या क्या कर सकता है अब तू देखना दो hee तूकर टी थूचर भूसर का थान बां इसित giving a karu अभाई पस प्रूर स्भूसर आ connected to the मैं अब तक विश्विशान्ती के लिए ही हवन कर रहा था क्या कहा था तुम मंदिर को धूल में मिलाएगा हाँ त्री नेत्र तक पहुचने से पहले तुझे इस नंदी महाराज को पार करना होगा आजा आजाह इठ Solar आज रहा आज अ आजानी तूम अचन्य यज लृणन, अचन्य अचन्य र्यूद लगकषा लृणन कौशल्या सुप्रजा राम पूर्व संस्ता प्रवरतत ये एक कान से अल्लाहु अक्बर का आजान दूसरे कान से सुनने वाले इस भूमे के लिए अपनी जान देने वाले हिंदुस्तानी है हम हिंदो मुसलिम भाई भाई की भावना को ठेस पहुचाने वाले तुझ जैसे आतंकवादी के मसूबों को कामियाब नहीं होड़े लिए हमारी धर्ती का कोना कोना चाहे वो किसी भी धर्म का क्यों नहीं हो हर किसी का फर्ज है कि उसे अपने गले से लगाकर एक पवित्र भूमी माने मंदिर हो या मस्जिद गिर्जा घर हो या गुरुद्वारा या फिर कोई भी धार्मिक पूजास्थल क्यों नहीं हो हर स्थान पवित्र होता है उसकी रक्षा करना हर इंसान का करतब पे है धर्मो रक्षति रक्षित है